नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam studio पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे जो 6 अगस्त से आपके BSF के एग्ज़ाम शुरू होने जा रहे हैं, ठीक है। तो आपके वो पेपर किस प्रकार से होगा ऑनलाइन और किस प्रकार से आपको करना है, वो सभी डिटेल इस वीडियो में हम आपको देंगे। जो भी पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो काफ़ी सवाल मन में होते हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे होता है, या पहले भी कभी दिया हो तो कोई मन में सवाल हो तो इस वीडियो को आप देखकर आपका जो भी मन में क्वेरी होगी वो आपकी दूर हो जाएगी। तो शुरू से लेकर वीडियो के बाद ज़रूर देखना, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है अगर आप किसी भी आ, किसी भी चीज़ का ऑनलाइन एग्ज़ाम देने जाते हो तो इसी प्रकार से होगा। ये आपके सामने इंटरफेस होगा, जो आप जहाँ भी एग्ज़ाम में बैठोगे वहाँ आपको अपना आईडी पासवर्ड यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में जब भी आपका वो जो समय होगा उस पर आपका पेपर ऑन हो जाएगा। उसके सामने आपके बाद में ये आपके सामने ऑप्शन खुलेंगे। तो यहाँ पर पहला जो लिखा है वो इस कलर का होगा, ठीक है। इस कलर का मतलब होगा कि अभी तक आपने उस क्वेश्चन को देखा ही नहीं है, ठीक है। और लाल कलर जो होगा उसका मतलब है कि आपने क्वेश्चन को देख लिया है लेकिन उसका आंसर आपने नहीं दिया है। अगर ग्रीन आता है तो उसका मतलब होगा कि आपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया है। और ये बैंगनी कलर का आता है तो आपने इस क्वेश्चन को देखा है और आपने टिक किया है कि हम इस क्वेश्चन को बाद में हल करेंगे। चलिए मैं आपको करके बताता हूँ, तब आपको और भी अच्छे समझ में आएगा। तो हम ये पेपर शुरू करते हैं नेक्स्ट का क्वेश्चन पर क्लिक करके। तो नेक्स्ट करने के बाद में जो एग्री का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर सिर्फ एक हिंदी लैंग्वेज अभी नहीं दी है, ये सिर्फ मॉक टेस्ट ही सिर्फ अभ्यास के लिए है, बताने के लिए कि किस प्रकार से पेपर आएगा आपका। तो यहाँ पर सिर्फ इंग्लिश में एक बार पेपर है, ये देखना आप किस प्रकार से होता है। चलिए हम पेपर को शुरू करते हैं। शुरू करने के बाद में जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, जैसे यहाँ पर दे रखा है इंग्लिश, हिंदी, जर्नल और मैथ्स का, और ये आपका Computer के। तो ये आपके क्वेश्चन BSF में जो पूछे जाएंगे या किसी भी एग्ज़ाम में जो भी पूछे जाते हैं ऑनलाइन, इसी प्रकार से पूछे जाते हैं। तो जो भी आप पहले जिस भी चीज़ के आप पहले क्वेश्चन आप करना चाहते हो उसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए, ठीक है। मान लो आप पहले मैथ का करना चाहते हो तो मैथ पे क्लिक कर लिए। मान लो आप Computer का पहले करना चाहते हो तो इस पे क्लिक कीजिए। मान लो आप जीके का पहले करना चाहते हो तो आप जीके पे क्लिक कीजिए। चलिए हम यहाँ पर मान लीजिए कि पहले मैं जीके का क्वेश्चन करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है।
और यहाँ पर आ जाएंगे टोटल जो क्वेश्चन कितने हैं यहाँ पर, ये क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिखाता रहेगा। अब ये पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन का मान लो मैंने आंसर ये दे दिया, या कुछ भी हो जो भी हो, मैंने ये ऑल ऑफ अबव पे टिक क्लिक कर दिया और मैं मान के चलता हूँ मेरा ये सही है, तो हम क्या कर देंगे, ये जो सेव एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। तो सेव एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये जो जनरल इंटेलिजेंस है, यहाँ पर मैंने पहला क्वेश्चन कर दिया और ये क्या हो गया, ग्रीन हो गया, ठीक है। अब मैं इसको सेव एंड नेक्स्ट करता हूँ दूसरे क्वेश्चन पर, तो देखिए अब देखिए ये तीन नंबर क्वेश्चन मेरे सामने खुल गया सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद में, यानी कि जो दो नंबर क्वेश्चन है वो सेव हो गया है, लेकिन हमने उसका आंसर नहीं दिया, तो क्या हो गया, रेड कलर में हो गया। रेड कलर का मतलब हो गया नोट आंसर, यानी कि इस क्वेश्चन का हमने आंसर नहीं दिया, इसको देख तो लिया है लेकिन इसको आंसर नहीं दिया है। अब तीन नंबर क्वेश्चन का जैसे मैं आंसर दे देता हूँ, इसका जो भी आंसर है, मान लीजिए आप कुछ भी हो, जैसे मैंने दस मीटर पे क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, तो मैंने तीन नंबर का देखो यहाँ पर आंसर दे दिया, तो ये हो गया यहाँ पर ग्रीन, ठीक है। अब मैं वापस दो नंबर पे जाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, ठीक है। जो भी आपका माउस आएगा तो माउस से आप यहाँ पर दो नंबर पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर आपका दो नंबर का क्वेश्चन वापस आ गया। अब मैं अब मैं दो नंबर का लास्ट में मान लो लास्ट में करना चाहता हूँ, मैंने सेव कर दिया इसको, तो ये भी ग्रीन हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन करना करना है। अब काफ़ी बार मैथ्स में ऐसे सवाल आते हैं कि मान लो मेरे को पता होता है कि ये सवाल मेरे को आ रहा है और थोड़ा सा टाइम टेकिंग सवाल है, मैं इसको लास्ट में करूँगा, तो उसको उसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे चार नंबर का सवाल है तो इसके लिए मैं क्लिक कर दूंगा, क्या इसके लिए क्लिक कर दूंगा मैं मार्क फॉर रिव्यू, ठीक है। मैं ये ये क्लिक कर दूंगा यहाँ पर। मान लो इस सवाल को मैं चार नंबर को लास्ट में करना चाहता हूँ तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे ये कलर का हो गया। इस कलर का मतलब क्या है कि मैंने इसको लास्ट के लिए सवाल रखा है कि मैं लास्ट में इस सवाल को करके जाऊंगा जब मेरे सभी क्वेश्चन हो जाएंगे तब। तो इससे पता चल जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन आपको करना है, कौन सा नहीं करना है। जो क्वेश्चन आपने पढ़े नहीं हैं अभी तक उसका कलर होगा आपका इस प्रकार का, ये कलर होगा। जिसका आंसर आपने दे दिया वो ग्रीन टिक हो जाएगा, जिसका आंसर नहीं दिया वो रेड हो जाएगा, और जिसको बाद के लिए रखा है वो आपको ये वायलेट कलर का हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको करने हैं। अब मान लीजिए न्यूमेरिकल पे क्लिक करते हैं तो न्यूमेरिकल के यहाँ पर आपके क्वेश्चन खुल जाएंगे। जैसे बीस क्वेश्चन यहाँ पर दे रखे हैं, तो मान लीजिए मैं सभी पे सेव और नेक्स्ट करता जाता हूँ। जैसे कुछ भी आंसर इसका क्लिक कर दिया मैंने, कुछ भी, सेव एंड नेक्स्ट, तीन नंबर हो गया सेव एंड नेक्स्ट, चार नंबर हो गया सेव एंड नेक्स्ट, पाँच नंबर का आंसर दे के सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, छः का कर दिया। तो देखिए मैंने यहाँ कितने का आंसर दे दिए, दो का दे दिया, तीन का, चार का, पाँच का, एक का नहीं दिया तो ये हो गया रेड। मैंने पढ़ लिया, इसका आंसर नहीं दिया तो ये हो गया रेड। अब मैं लास्ट में चाहता हूँ कि इसका जो रेड है एक बार मैं फिर से इसको देख लूँ, तो इस पर एक नंबर पे क्लिक करेंगे तो एक नंबर का फिर से सवाल आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपके जिस भी आप सब्जेक्ट की क्वेश्चन करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जिसका आंसर आपने दे दिया उसको यहाँ पर ग्रीन हो जाएगा, और जिसका आपको आंसर बाद में देना है तो उसको, उसके लिए ये ऑप्शन का आप ज़रूर यूज़ करें। अब मान लो ये एक नंबर क्वेश्चन मेरे को आता ही नहीं, तो बाद में इसको दोबारा पढ़ने से क्या फ़ायदा। जब मेरे को क्वेश्चन आता ही नहीं है तो दोबारा पढ़ने का इसका क्या फ़ायदा। तो इसको हम क्या कर देते हैं, सेव और नेक्स्ट कर देंगे, बिना इसका आंसर दिए तो रेड हो जाएगा। तो रेड वाले क्वेश्चन, रेड वाले को बार बार पढ़ के टाइम खराब ख़राब करने में क्या फ़ायदा। इसलिए ये जो ऑप्शन है इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है किस सवाल के लिए जिसको आप लास्ट के लिए रखते हो। तो इस प्रकार से आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है। साथ में आपका यहाँ पर समय जो चलता रहता है, यहाँ पर समय आपका यहाँ पर चलता रहेगा, बार बार में आप समय भी देखते रहिए। जैसे ये एक घंटे एक सौ बीस मिनट का होता है, दो घंटे का, तो यहाँ पर जो माइनस आपका समय चलता रहेगा, अभी इतना मिनट बचा, इतना मिनट बचा, टाइम लेफ्ट लेफ्ट आपका ऊपर चलता रहेगा। जब ये टाइम पूरा हो जाएगा तो पेपर अपने आप सबमिट हो जाएगा। सबमिट करने की भी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, पेपर भी अपने आप सबमिट हो जाएगा। या फिर सबमिट नहीं होता है तो नीचे ये जो सबमिट का ऑप्शन है ये ब्लू कलर में हो जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे लास्ट में तो आपका पेपर सबमिट हो जाएगा।